गाइज, आप लिखने वाले हैं CA foundation का paper two law B C R. Paper लिखते हुए इन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, ध्यान से सुनना। Point number one, hundred marks का पेपर कंप्लीट करके आना है आपको। सत्तर अस्सी नंबर का पेपर परफेक्ट तरीके से लिखने के चक्कर में प्लीज़ अपना बाकी का पेपर मत छोड़ देना। लॉ और bcr दोनों में आपको चॉइस मिलती है। जब शुरू का पंद्रह मिनट्स का रीडिंग टाइम मिलेगा तभी देख लेना कि ऐसे कौन से क्वेश्चंस है लॉ में और bcr में जो आपको बिल्कुल नहीं आते या सबसे कम आते हैं, उनको वहीं क्रॉस कर देना, उनको अटेम्प्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सेक्शन ए पहले करोगे या B, it depends on your own choice. जैसे ही क्वेश्चन पेपर मिलेगा To the point answers लिखोगे हर एक क्वेश्चन का। केस स्टडीज के केस, केस में पहले फैक्ट ऑफ the case, फिर प्रोविजन, फिर Conclusion. स्पेलिंग एरर्स बिल्कुल मत करना, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स मत करना। और Section नंबर अगर आप कंफ्यूज्ड हो या आपको याद नहीं है तो तुक्काबाजी मत लगाना, गलत Section नंबर मत लिखना, नंबर कट सकते हैं। लॉ के पेपर में स्पेसिफिक लॉ की जो लैंग्वेज होती है, जो आपने पूरे छः महीने से पढ़ी है, उन वर्ड्स को, उस लैंग्वेज को यूज करने की कोशिश करना, उससे आपको अच्छे मार्क्स मिलते हैं। और सभी जो सब पार्ट्स होते हैं एक क्वेश्चन के, उनको एक ही साथ अटेम्प्ट करना। फर्स्ट जो भी क्वेश्चंस आप लिखेंगे वही चेक होंगे, इसलिए प्लीज जो क्वेश्चंस आपको अच्छे से आते हैं उन्हें पहले अटेम्प्ट करना। पूरा accounts का पेपर मॉड्यूल से आया था, इसलिए प्लीज Law BCR की तैयारी भी मॉड्यूल से करें, कहीं इधर उधर बाहर ना जाएं। नंबर दो बात, बच्चों ने, स्टूडेंट्स ने कुछ मिस्टेक्स करी, जैसे कि रोल नंबर लिखते हुए गलती कर दी, अगर रोल नंबर सही लिखा तो फिल करते हुए, सर्कल करते हुए गलती कर दी। और कुछ स्टूडेंट्स ने जो एग्जामिनर्स कॉलम होता है आपके आंसर बुकलेट के फर्स्ट पेज पर, वहां पर टिक कर दिया। प्लीज ये सब मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है, ध्यान रखना। पूरे प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ बुकलेट का फर्स्ट जो पेज होता है उसे फिल करना, सारी चीजें, सभी डिटेल्स आपको ब्लैक बॉल पेन से फिल करनी है, सर्कल्स को भी ब्लैक बॉल पेन से फिल करना है और जो आंसर लिखना है वो भी ब्लैक बॉल पेन से लिखना है। प्लीज जेल पेन वगैरह बाकी चीजें यूज मत करना। मैम सेक्शन ए लॉ पहले करें या bcr, आपकी मर्जी है, पर जो भी सेक्शन पहले कर रहे हो, एग्जाम्पल bcr, तो पूरा bcr एक साथ अटेम्प्ट करना, फिर नए पेज से सेक्शन ए लॉ शुरू करना। एक क्वेश्चन के सभी सब पार्ट्स का आंसर एक साथ लिखना, one A B C D, ऐसा मत करना पहले वन ए लिख दिया फिर टू बी फिर वन सी लिख दिया, समझ रहे हो बात को। कोशिश करना हर एक नए क्वेश्चन को नए पेज से स्टार्ट करो और इन चीजों का ध्यान रखना कि फर्स्ट जो क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर देंगे वही क्वेश्चंस कंसिडर करेगा एग्जामिनर, बेस्ट क्वेश्चंस को कंसिडर नहीं करेगा, उसके पास इतना टाइम नहीं होता। तो जो क्वेश्चंस आपको अच्छे से आते हैं उन्हें पहले करें। डिटेल में देखना चाहते हो कौन से चैप्टर से कैसे क्वेश्चंस आते हैं तो शिवेन सर का ये वीडियो देख सकते हो, link is there in the bio. All the best.